पीरियड्स और शुरुआती प्रेगनेंसी के लक्षण इतने ज़्यादा मिलते जुलते होते हैं कि इनमें अंतर कर पाना इतना आसान नहीं हो पाता और कई बार महिलाएँ धोखा खा जाती हैं। प्रेगनेंसी के लक्षणों को पीरियड्स के लक्षण समझकर कुछ गलतियाँ कर बैठती हैं, जिससे उनकी प्रेगनेंसी की जर्नी शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाती है। नमस्कार दोस्तों, मैं खुशबू तोमर एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपका प्रेगनेंसी से रिलेटेड एक और नई वीडियो में, जहाँ पर आज का वीडियो एक बार फिर से आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम ऐसे तीन लक्षणों के बारे में जानने वाले हैं जिनकी मदद से आप बहुत ही आसानी से अपनी शुरुआती प्रेगनेंसी के लक्षण और पीरियड्स के लक्षणों में बड़ी ही सरलता से अंतर कर पाएंगे। और फ्रेंड्स इन तीन लक्षणों को अपनी बॉडी में समझकर आप अपनी प्रेगनेंसी को अबॉर्ट होने से भी बचा सकती हैं। इसीलिए फ्रेंड्स अगर आप प्रेगनेंसी प्लानिंग कर रही हैं, आपके मन में भी ये सवाल है कि शुरुआती प्रेगनेंसी और पीरियड्स के लक्षण में अंतर कैसे किया जा सकता है, कौन से बातें हैं जिनसे हम इन दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस कर सकते हैं, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। और ऐसी नई नई इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी किए हुए फटाफट से इन तीन लक्षणों को जान लेते हैं जिनकी मदद से आप बड़ी ही आसानी से शुरुआती प्रेगनेंसी और पीरियड्स इन दोनों के लक्षणों में डिफरेंस कर पाओगे। तो देखिए फ्रेंड्स, महिलाओं के शरीर में शुरुआती प्रेगनेंसी और पीरियड्स इन दोनों के ही टाइम पर हार्मोनल बदलाव होते हैं, जिसकी वजह से क्या है कि उनकी बॉडी में नए नए बदलाव आने शुरू हो जाती हैं, नए नए संकेत देना शुरू कर देती है उनकी। इसीलिए फ्रेंड्स अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं और रिलेशन बनाने के लगभग एक हफ्ते बाद आपका शरीर आपको कुछ संकेत दे रहा है, तो फ्रेंड्स ये प्रेगनेंसी के शुरुआती लक्षण भी हो सकते हैं।
बॉडी।
लेकिन अगर आपकी पीरियड्स की डेट वाले दिन आपको अचानक से क्रैम्प्स आ रहे हैं, पीठ या पेट के निचले हिस्से में दर्द हो रहा है, पैरों में दर्द हो रहा है, बहुत ज्यादा तेज दर्द हो रहा है, तो ये आपके पीरियड्स के लक्षण होते हैं। क्योंकि पीरियड्स के जो लक्षण होते हैं वो आपके पीरियड की डेट वाले दिन ही आपको अचानक से महसूस होने लग जाती है। लेकिन अगर आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर लिया है तो ये जो लक्षण है वो आपको लगभग पीरियड की डेट से एक हफ्ते पहले ही अपनी बॉडी में नजर आ सकते हैं। लेकिन फ्रेंड्स सबसे जरूरी बात, अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं और रिलेशन बनाने के लगभग एक से दो हफ्ते बाद आपकी बॉडी में कुछ नए बदलाव हो रहे हैं, कुछ संकेत, कुछ लक्षण नजर आ रहे हैं, तो इन लक्षणों को लेकर आपको ज्यादा परेशान नहीं होना। ऐसा बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना, स्ट्रेस नहीं लेना है कि ये लक्षण आपको नजर आ रहे हैं, ये क्यों नहीं आ रहे हैं, आपके साथ ऐसा क्यों हो रहा है, दूसरों के साथ ऐसा हो रहा है, यानी कि आपको स्ट्रेस नहीं लेना है। आपको प्रेगनेंसी प्लानिंग के दौरान खुश रहना है और मेडिटेशन करना है, एक्सरसाइज करते रहना है, अपने आप को थोड़ा सा व्यस्त रखना है, बॉडी को एक्टिव रखना है, हेल्दी चीजें खानी है, जिससे क्या है कि आपके जो हार्मोन्स हैं वो बैलेंस बने रहेंगे और आपकी प्रेगनेंसी की जो जर्नी है वो कंटिन्यू बनी रहेगी।
अब जानते हैं कि पीरियड्स और शुरुआती प्रेगनेंसी के लक्षण में अंतर कैसे किया जा सकता है। सबसे पहला लक्षण है पीरियड मिस होना। जी हाँ फ्रेंड्स, ज्यादातर मामलों में क्या होता है कि पीरियड मिस होने के बाद ही महिलाओं को डाउट होता है कि उन्होंने प्रेगनेंसी कंसीव कर लिया है और इसके बाद ही वो प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं। अगर रिजल्ट पॉजिटिव आता है तो वो प्रेग्नेंट है, नेगेटिव आता है तो प्रेग्नेंट नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, ये जरूरी नहीं है कि आपके जो पीरियड मिस हुए हैं वो प्रेगनेंसी कंसीव करने से ही हुए हैं। कई बार आपके जो पीरियड्स हैं वो दूसरी वजह से भी मिस हो जाती हैं, जैसे कि आपके हार्मोन्स इनबैलेंस होना, आपको पीसीओडी या पीसीओएस जैसी समस्या होना, आपके पीरियड्स का इरेगुलर होना, यानी कि ये कई सारी वजह हैं जिसकी वजह से आपके पीरियड्स मिस हो जाते हैं। इसीलिए पीरियड्स मिस होना प्रेगनेंसी का सबसे पहला लक्षण माना जाता है। लेकिन जब तक आपका रिजल्ट पॉजिटिव नहीं आता तब तक हम श्योरली नहीं कह सकते कि आपने कंसीव कर लिया है या फिर नहीं, क्योंकि कई सारी महिलाओं की बॉडी में जब कोई प्रॉब्लम नहीं होती है तो वो एक बार में ही प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती हैं। लेकिन अगर आपको पता नहीं है और आपकी बॉडी में कोई दूसरी दिक्कत पल रही है तो इससे क्या है कि आपके पीरियड्स तो मिस हो जाएंगे, लेकिन आपका जो रिजल्ट है वो हर बार नेगेटिव ही आता रहेगा। इसीलिए फ्रेंड्स, अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं और आपके पीरियड मिस हो गए हैं तो आपको पीरियड मिस होने के लगभग पाँच से छह दिन बाद अपना प्रेगनेंसी टेस्ट जरूर कर लेना चाहिए, जिससे कि आपको अपने रिजल्ट के बारे में पूरी श्योरिटी हो जाए। क्योंकि जो लक्षण आपको पीरियड की डेट से एक हफ्ते पहले नजर आ रहे थे, अगर वो जो लक्षण हैं वो पीरियड की डेट मिस होने के बाद भी लगातार आपको नजर आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपने प्रेगनेंसी कंसीव कर लिया है। लेकिन कई सारी महिलाएं ऐसी हैं जिन्हें पीरियड की डेट से दस दिन पहले तो प्रेगनेंसी के लक्षण नजर आते हैं, लेकिन जैसे ही उनकी पीरियड की डेट नजदीक आ जाती है, एक से दो दिन रह जाते हैं या फिर एक दिन रह जाता है, उसके बाद से उनके जो प्रेगनेंसी के सिम्टम्स हैं वो उन्हें वो एकदम से गायब हो जाते हैं, यानी कि उन्हें प्रेगनेंसी के सिम्टम्स नजर ही नहीं आते। क्योंकि ऐसे कई सारे कमेंट मुझे हर रोज आते हैं कि मैम अब तक तो हमें प्रेगनेंसी के सिम्टम्स नजर आ रहे थे, आप भी बोल रहे थे कि हमने प्रेगनेंसी कंसीव कर लिया है, लेकिन हमारे पीरियड्स आ गए, ऐसा सिम्टम्स नजर आ रहे थे, लेकिन हमारा रिजल्ट नेगेटिव क्यों आया? तो फ्रेंड्स, ऐसा कई बार पीसीओडी, पीसीओएस, पीरियड्स इरेगुलर होना, हार्मोन्स इनबैलेंस होना, इसकी वजह से भी हो जाता है। इसीलिए अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले डॉक्टर से अपना चेकअप करवा लेना चाहिए कि आप में पहले से ही कोई दिक्कत तो नहीं है। दूसरा लक्षण है उल्टी या मितली होना। कई बार क्या है कि कुछ महिलाओं को पीरियड्स आने से पहले ही पेट संबंधी दिक्कतें होने लग जाती है, जैसे कब्ज, एसिडिटी, पेट फूलना, पेट में गैस बनना, ऐसी कई सारी समस्याएं होने लग जाती है। और जैसे ही उनके पीरियड्स का फ्लो शुरू होता है उसके बाद ये जो समस्याएं वो गायब हो जाती है, यानी कि खत्म हो जाती है। अगर पीरियड्स आने से लगभग 10 से 12 दिन पहले आपको उल्टी, उबकाई, मितली जैसा मन हो रहा है, यानी जी मचलाता रहता है, जब आप सुबह जगती हैं तो आपको मॉर्निंग सिकनेस बहुत ज्यादा हो रही है, तो ये प्रेगनेंसी का शुरुआती लक्षण हो सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स पीरियड्स के टाइम पर आपको उल्टी, उबकाई या जी मिचलाना जैसी समस्या नहीं होती। आपको दर्द हो सकता है, थकान महसूस हो सकती है, पेट में क्रैम्प्स आ सकते हैं, पैरों में दर्द हो सकता है, लेकिन उल्टी, मितली या उबकाई ऐसा तो केवल प्रेगनेंसी कंसीव होने पर ही आपको महसूस होता है। तीसरा लक्षण है निपल्स में बदलाव आना। जी हाँ फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी और पीरियड्स इन दोनों के टाइम पर ही महिलाओं की ब्रेस्ट में बदलाव आता है। यानी कि पीरियड्स के दिन महिलाओं की ब्रेस्ट में अचानक से भारीपन, दर्द, सूजन जैसी महसूस होने लग जाती है। कई बार क्या है कि कुछ महिलाओं को जैसे कि ओवुलेशन पीरियड्स वो शुरू होता है ना, उस टाइम पर भी उनकी ब्रेस्ट में भारीपन, दर्द, क्रैम्प्स आना शुरू हो जाती हैं। और फ्रेंड्स ऐसा शुरुआती प्रेगनेंसी में भी होता है। लेकिन अगर आप प्रेगनेंसी प्लान कर रहे हैं, आपने ओवुलेशन पीरियड में इंटीमेट भी हुए हैं, रिलेशन भी बनाया है और रिलेशन बनाने के एक से दो हफ्ते बाद आप देखती हैं कि आपके निपल्स यानी कि ब्रेस्ट की जो निपल्स है उसके आसपास की जो स्किन होती है उसका कलर अचानक से बदलता जा रहा है, यानी कि रंग इसका एकदम से गहरा होता जा रहा है। तो फ्रेंड्स ऐसा पीरियड्स के टाइम पर बिल्कुल भी नहीं होता, ऐसा प्रेगनेंसी कंसीव होने के बाद ही होता है, क्योंकि जैसे ही आप प्रेगनेंसी कंसीव करते हो आपकी बॉडी में हार्मोनल बदलाव आना शुरू हो जाते हैं, जो कि पीरियड मिस होने के बाद भी लगभग तीन महीने तक आपको कंटिन्यू होते रहते हैं। लेकिन निपल्स के कलर में जो बदलाव आता है ना, वो पीरियड्स के टाइम पर बिल्कुल भी नहीं आता। अगर पीरियड्स से पहले आपके निपल्स के रंग में आपको बदलाव नजर आ रहा है तो फ्रेंड्स ये प्रेगनेंसी का शुरुआती लक्षण माना जाता है। उम्मीद करती हूँ ये जो तीन लक्षण मैंने आपको बताए हैं इनकी मदद से आप प्रेगनेंसी और पीरियड्स के लक्षण में आराम से अंतर कर पाएंगे। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो देखने के बाद अब आपको पीरियड्स और प्रेगनेंसी के लक्षणों को समझने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आने वाली है। अगर इसके अलावा भी आपके मन में कोई और सवाल है, कोई और सिम्टम्स आपको नजर आ रहे हैं, आपको कोई डाउट हो रहा है प्रेगनेंसी प्लानिंग के दौरान, या फिर आप प्रेगनेंसी कंसीव करने में आपको किसी भी तरह की दिक्कत आ रही है, तो आप मुझे प्लीज कमेंट में जरूर बताएं। वीडियो अगर आपको यूजफुल लगा है, पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट टाइम, तब तक के लिए धन्यवाद।